आज का दिन बहुत ही खूबसूरत दिन है। आज पहली बार 26 जनवरी और सरस्वती पूजा साथ में मनाया जा रहा है। उत्साह का माहौल है। हर गांव में विद्या की देवी सरस्वती जी का पूजा होता है। हर गांव में हर 100 मीटर पर आपको एक मूर्ति स्थापित मिलेगी। लेकिन आज भारत में पहली बार हमने देखा कि सरस्वती जी का मंदिर भी है। जी हाँ, ये DARBHANGA जिला का सोनपुर गांव है जहां मंदिर है जो बिरौल प्रखंड के अंतर्गत आता है। ये मंदिर आप देख सकते हैं जो सरस्वती जी का मंदिर है। आज पहली बार मैंने देखा इस भारत देश में, इस बिहार में कि सरस्वती जी का मंदिर है। हो अनेकों मंदिर होंगे, लेकिन हमें जहाँ तक पता है हमने पहली बार देखा कि आज सरस्वती जी का मंदिर है। यहाँ के कुछ ग्रामीण हैं, उनसे हम बात करेंगे। ए, कब बना था ये मंदिर?
उन्नीस सौ बेरासी में।
सरस्वती जी का मंदिर।
हाँ हाँ, उन्नीस सौ बेरासी में ब- नहीं, मंदिर तो दस साल हुआ है बना हुआ। हाँ, और क्या कहते हैं, बेरासी से ही पूजा हो रहा है मंदिर में। ग्रामीण के सब
यानी गांव में आप देखिएगा तो हर घर में अभी का जो माहौल है, हर घर में पूजा पाठ होती है सरस्वती जी का खासकर। और यहाँ पहले क्या था?
फूस का मंदिर, फूस का घर बना हुआ था, उसमें पूजा होता था। और उसके बाद ग्रामीण के सहयोग से चंदा करके ये मंदिर का फिर निर्माण हुआ है।
और ये मिट्टी कौन भराई कर रहा है?
ये मिट्टी जो है ग्रामीण के द्वारा ही म- भ- भराई मुखिया जी के सहयोग से हो रहा है, हो रहा है।
यानी सरकारी फंड से भराई हो रहा है। एक बार कैंपस आप दिखा दीजिए, फिर मंदिर को करीब ले, ले जाकर दिखाएंगे।
ग्राउंड में चार पांच देवी देवता का मंदिर है।
इसी एक ही ग्राउंड में।
हाँ जी, एक कमला जी हैं, वो गहबर है, राजा सलेश,
बत-, बताइए कितना खूबसूरत जगह है। गांव के लोग कितने भाग्यशाली हैं जो एक मंदिर, ये कौन सा मंदिर है?
ये राजा सलेश का मंदिर है।
तो राजा सुरेश का, ये कमला जी का अभी निर्माण हो रहा है, आ, अर्धनिर्मित है, निर्माण हो रहा है।
कमला जी का निर्मित है। हाँ, निर्माण
और बगल में है सरस्वती जी का, उसके बगल में देखिएगा तो 100-150 साल पुराना ये भोलेनाथ का मंदिर है। हम मंदिर के करीब ले जाकर दिखाएंगे, दिखाऊंगा कि ओरिजिनल में सरस्वती जी का मंदिर स्थापित है। यहाँ पहली बार मैंने देखा कि सरस्वती जी का भी मंदिर है। आप दे-, एक बार यहीं से आप जूम कीजिए, जूम करके दिखाइए कितने दिन से मंदिर है यहाँ,
ये लगभग मान लीजिए पैंतालीस साल से ऊपर का है मंदिर। मतलब अभी इसका उद्घाटन हुआ है इसी साल, इस साल नहीं, दो साल पहले हुआ था इसका उद्घाटन।
कब से लग रहा है मेला?
तो हम लोग को पहले से ही हुआ, हमको पता तो अब चला है, लेकिन पैंतालीस साल से पहले का ही मेला लगा है। हाँ, बहुत दिनों से लगता है।
एक ही कैंपस में, एक ही कैंपस में 3-4 मंदिर मौजूद है। क्या कहिएगा इस कैंपस के बारे में? और इस गांव का देखने को मिलता है कि एक कम कैंपस में 3-3 4-4 मंदिर होते हैं।
मंदिर। और मेरा कहना है आपके चैनल के माध्यम से, हम लोग छोटे-छोटे थे, करीब चार पाँच वर्ष की अवस्था में होंगे, तब से ही हमारे बुजुर्ग, हमारे पूर्वज जो है ना, मूर्ति बिठा करके और पूजा अर्चना, अ, करते चले आ रहे हैं। धीरे धीरे दस वर्ष बीता होगा तो मेला का आयोजन हो गया। ये लगभग उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी से कार्यक्रम चलता चला रहा है। इस फील्ड में, इस आयोजन में, माँ सरस्वती के ग्राउंड में और उनकी पूजा अर्चना के बाद तरह तरह के नाच गान, मन हर साल बदल बदल के नाच गान किया किया जाता है। और अनुमति अनुमंडल पदाधिकारी की ओर से, बिरौल पदाधिकारी की ओर से लिया जाता है। और मेला में कोई प्रकार का विघ्न बाधा नहीं है, पूर्णतः शांति वातावरण में यह आयोजन करता चला रहा है। हमारे ग्रामीण के सहयोग से आप फिलहाल इस ग्राउंड में मिट्टी की दरकार है, तो मिट्टी जो मनरेगा के तहत मुखिया जी के तहत जो निर्वर्तमान मुखिया जी हैं उनके तहत चलता चला रहा है।
खुशी की बात है जो यहाँ के पूरे ग्रामीण एकजुट होकर मंदिर बना दिए, उसके बाद एकजुट होकर पूजा पाठ भी करते हैं और अनेकों जगह। और बगल में देखिए महादेव मंदिर है जो लगभग सौ सौ साल पुराना मंदिर है।
ये सब
कितना साल पुराना होगा महादेव मंदिर?
ये तो साल हम लोगों का भी लगभग पैंसठ सत्तर वर्ष का उम्र हो रहा है। शायद हमारे जन्म से पहले से ही ये मंदिर है। हम लोगों का कोई याद नहीं है कब बना नहीं बना, ये हम लोगों से बहुत पहले से बना हुआ है। हाँ,
यहाँ मेला कब से लग रहा है?
मेला तो सर लगभग अस्सी बेरासी से यहाँ जो है मेला लग रहा है।
यानी पूरा समाज मिलकर ये पूजा पाठ करता
पूरा समाज मिल करके चंदा चुटकी कर करके हम लोग मेला भी लगाते हैं और सरस्वती जी का स्थापना भी किए हैं, भवन बनाए हैं। और एक नहीं, ये जितना भी हमारे इस ग्राउंड में जैसे सलेश महाराज का स्थान है, ये कमला जी का भवन बन रहा है, ये सरस्वती जी का है, ये बाबा शिव जी का है, ये सब हमारे सभी समाज के सहयोग से ही हो रहा है। आ ये सलेश महाराज का मूर्ति है, थोड़ा आप ये मूर्ति का देख लीजिए अपने आप ही।
है। जरूर हम दिखाएंगे, पहली बार हमने नाम सुना और मूर्ति भी दिखाएंगे उनकी, करीब जाकर दिखाएंगे। अब देख सकते हैं कितना खूबसूरत ये नज़ारा है जो बहुत कम लोगों को देखने को मिलता है। और जहां भारतवर्ष की बात है, सलेश जी का मंदिर भी बहुत कम जगह है। आपने इससे पहले कहीं देखा है सलेश जी का मंदिर?
जी, जहाँ जहाँ तक मेरा मानना है कि कहीं कहीं है, लेकिन इस तरह का खूबसूरत नज़ारा कहीं नहीं है।
हमने भी पहली बार देखा और बहुत खुशी हुई देखकर। जो बहुत जगह जाते हैं हम लोग, लेकिन सलेश जी का मंदिर नहीं मिलता है। आप लोग से सलेश जी से बहुत बड़ी आस्था होगी जिसकी वजह से ये मंदिर बना है,
जी सर, हम लोगों का ऐसा है जो पासवान जाति जो हमारे जो है वो हमारे पूर्वजों से ही सलेश महाराज का पूजा पाठ करते आया है। इसलिए हम लोगों भी अभी लोग अपने पुरखापति जो हमारे थे उनको रीति रिवाज व्यवहार को धरते हुए इन देवता इनको हम मानते हैं। जैसे दादा सलेश महाराज है, वो तीन भाई मोती राम जी है, दूसरे क्या कहता है जो ये वो तो याद नहीं रहा, हाँ उसके बाद ये क्या कहता है बाबा चूहड़मल है, और ये माँ भगवती जगदम्बे सभी को हम लोग पूजते हैं, सबको मानते हैं, किसी के ऐसा बात नहीं जो नहीं मानते हैं।
इसलिए एक साथ आपने पांच-पांच मंदिर बना दिया एक ही कैंपस।
जी सर, ये तो हमारे पुरखापति जो थे हम लोगों का पूर्वज से ही उन लोगों का कृपा है कि यहाँ पर ये स्थान पहले से ही कायम है।